नमस्कार, आज मैं ब्रोकली की सब्जी की रेसिपी बनाने जा रही हूँ। इसके लिए ब्रोकली को लेकर के इसे हम इस तरह से पीस पीस में काट लिए हैं और इसका डंठल को फेंके नहीं है, जो मुलायम वाला डंठल है उसका हम इस तरह से छोटा छोटा पीस में काट लिए हैं। थोड़ा सा मटर लिए हैं और दो मीडियम साइज़ का आलू को लेकर के उसे छील करके इस तरह से छोटा छोटा पीस में काट लिए हैं। और एक मीडियम साइज़ का प्याज को लेकर के इसे हम कद्दूकस कर लिए हैं। थोड़ा सा अदरक लहसुन इसे भी हम दरदरा कूट लिए हैं और एक हरी मिर्च है इसे हम बारीक काट लिए हैं। एक तेज़पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और एक इलायची, तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल, एक बड़ा चम्मच दही और एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेकर के उसका हम इस तरह से पेस्ट तैयार कर लिए हैं। और मसाला में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच से भी कम काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इधर गैस ऑन करके कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई में पहले हम दो छोटा चम्मच तेल को डाल देते हैं और तेल को पहले हम अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम ब्रोकली को डाल देते हैं। इसका डंठल को अभी नहीं डालेंगे और इसे हम दो तीन मिनट तक चलाते हुए ब्रोकली को भून लेते हैं। ब्रोकली को भून लिए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब जो बाकी बचा तेल है उसे हम कढ़ाई में डाल देते हैं। अब तेल में दालचीनी, लौंग, इलायची और तेज़पत्ता उसे डाल देते हैं। इसे डालने के बाद प्याज जो क्रश किया हुआ है उसे डाल देते हैं। साथ में अदरक लहसुन जिसे दरदरा कूटे हैं उसे भी डाल देते हैं और हरी मिर्च को भी डाल देते हैं और इसे चला लेते हैं। इसे चलाने के बाद प्याज के साथ ही जो आलू है कटा हुआ उसे डाल देते हैं। आप आलू पसंद नहीं करते हो तो आलू न डालें और इसे हम प्याज के साथ ही आलू को भी भून लेते हैं। अब इसमें हम ब्रोकली का जो डंठल काटे हैं उसे भी डाल देते हैं और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले हम भून लेते हैं।
सभी चीज़ अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें हम मसाला को डाल देते हैं। गैस का फ्लेम को अभी हम बिल्कुल लो कर दिए हैं। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को पहले हम मिला लेते हैं। मिलाने के बाद अब इसमें हम टमाटर का जो पेस्ट है उसे डाल देते हैं। साथ में स्वाद अनुसार नमक और मटर मटर को भी डाल देते हैं। और टमाटर और मटर को लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से पका लेते हैं पहले। मटर और टमाटर भी अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें हम दही है जो दही को डाल देते हैं और इसे भी हम चला लेते हैं। दही भी अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ ब्रोकली को डाल देते हैं और इसे भी हम मसाला के साथ अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इसमें हम पानी को डाल देते हैं। पानी लगभग एक गिलास डालें। और गैस का फ्लेम को लो करके इसे हम लगभग पाँच सात मिनट के लिए ढक देते हैं, जिससे कि ब्रोकली और आलू अच्छी तरह से पक जाए।
लगभग पाँच सात मिनट हो गया, अब सब्जी को चेक कर लेते हैं। आलू भी अच्छी तरह से पक गया है। ब्रोकली की सब्जी बनकर तैयार है। अब हम ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता को डाल करके गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसे हम सर्व कर लेते हैं। ब्रोकली आलू मटर की सब्जी को सर्व कर लिए हैं। यदि मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।